गुद मॉर्निंग क्लास, आज हम ड्रॉइंग क्लास में बनाएंगे टर्टल याने की कच्छवा, ठीक है, उसके लिए हम सबसे पहले बनाएंगे एक सी, ओके, और यहां से हम लोग इसे ऐसे लिकर आएंगे, यहां से ऐसे, ओके, अब हम इसको यहां से स्ट्रेट लेके यहां से हम लोग अपर पार्ट बनाएंगे, हाफ सरकल लेते हिए, ठीक है कलास, और यह, ठीक हे, अब हम इसके अंदर बॉक्सेस बनाएंगे, इस तरह से, ठीक है कलास, ऐसे देखिए, इससलिए हम इस थार आएंगे, अब यहां पर हम इसके पैर बनाएंगे दू जगह पर हम लोग इसे यहां पर ऐसे मिटा देंगे ठीक पैर बनाने के लिए ऐसे और ऐसे यहां पर हम इसकी आइस बनाएंगे तो आपका अब टर्टल जो है रेडी है अब हम क्या करेंगे हम इसमें कलर करेंगे तो कलर करने के लिए सबसे मैं पहले मैं ले रही हूं ब्राउन कलर ब्राउन कलर करने के सबसे पहले आप करेंगे आउटलाइन आउटलाइन जो है आपको अंदर की तरफ से करना है यह आउटलाइन आप बाहर की तरफ से नहीं करेंगे जब आपका कलर करते हुए बाहर निकल जाता है तो उसे कैसे cover करेंगे वो भी मैं आपको drawing में बताऊंगी आपको सबसे पहले ये outline करके आप अपने अराम से free hand से जो है अंदर आप color कर सकते हैं ठीक है इस तरह से ये आपने color किया ऐसे eyes के अंदर नहीं करना है ये आप थोड़ा ध्यान रखना इस तरह से जो है आपको ये color करना है इसमें और यहाँ पर जो उसकी हमने leg बनाए हमने जो pair बनाए है इसके उपर भी हमें इस तरह से color करना है हमारा ये clear हुआ next अब हम क्या करेंगे green color जो है green मैं सबसे पहले ही क्या कर रही हूँ यहाँ पर यहाँ पर मैं dark green यूज कर रही हूँ ठीके और जो boxes है इसमें मैं light green यूज करूंगे तो पहले हम लोग इसे कर ले जहाँ जहाँ पर यह इसको हमने इस तरह से color करना है ऐसे हम लोग color करेंगे यह हमने color किया अब क्या करना है कि हम यह light color करेंगे यह हमने लाइट कर भी कर दिया ग्रीन का अब हम इसको फिनिश करेंगे अब आप देखेंगे जैसे यहाँ पर यहाँ पर आप देखो कि green color निकला हुआ है यहाँ आप देखो कि green थोड़ा सा निकला हुआ है तो इसको हम लोग किस तरह से cover करेंगे देखेंगे ऐसे ठीक है ब्लेक से जब हम लोग outline देते हैं तो जितनी भी जो हमारी गलतियां होती है जो हमारे color जो बाहर निकला होता है हम उसे उसी की उपर से cover करते हुए अगर लेके जाएंगे तो हमारी सारी गलतियां जो है वो छुप जाती है ठीक है और एक अच्छा सा finishing जो touch इसको मिलता है आपकी drawing को तो फिर और भी अच्छा लगता है ठीक है यह हम लोग इस तरह से करेंगे ठीक है है यहाँ पर ऐसे outline करेंगे ओके क्लास तो outline करने के बाद आपका turtle कुछ ऐसा लगेगा तो हम थोड़ा सा एक यहां पर रास्ता दिखा देते हैं ठीक है यहां पर इस तरह से थोड़ा हम इसे कहीं पर खड़ा कर देते हैं तो यह पॉश्चन हम लोग इसको हल्का सा ग्रीन करना है ठीक है और थोड़ा बहुत ब्राउन करना ऐसे है ठीक है हमने यह ब्राउन किया ग्रीन किया अब यहां पर थोड़ा सा हम लोग थोड़ा यहां पर घास दिखाएंगे ठीक है इस तरह से ठीक है और थोड़ा यहां पर लिए अब हम इसे आउटलाइन करेंगे इस तरह से तो यहां पर हमारा इस तरह से जो है आपका टर्टल रेडी है ठीक है आपको इस तरह से अपनी कॉपी में बनाना है अपनी ड्वाइन नोट्बुक में बनाना है ठीक है क्लास ओके बाई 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 झाल है झाल पर यहाँ यहाँ एक चुपी में बनाना है